तो गाइज यार आज की वीडियो के अंदर अपने यहाँ पे जब बात करने वाले हैं binomo trading एप्लीकेशन के बारे में। तो गाइज यार सोशल मीडिया के ऊपर जो है ना binomo के बारे में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो है पॉपुलैरिटी इन दिनों में आ रखी है। और दोस्तों जैसे कि मैंने जो एक पिछला वीडियो बनाया था Guru Trade 7 एप्लीकेशन के बारे में, तो उस वीडियो के ऊपर दोस्तों काफ़ी सारे आप लोगों के जो है कमेंट आ गए थे कि भैया हमें जो आप binomo एप्लीकेशन के बारे में बताइए कि ये एप्लीकेशन रियल एप्लीकेशन है या फिर Fake एप्लीकेशन है। क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारी ऐसी ऐसी एप्लीकेशनें होती है जो कि Fake होती है, उनका जो ग्राफ होता है उनके ऊपर किसी का भी कुछ भी नियंत्रण नहीं होता और वो जो ग्राफ है ना वो अपने हिसाब से उसको एडजस्टमेंट करते हैं, कभी ऊपर कभी नीचे। तो उसके अंदर क्या है कि ज़्यादातर लोगों को यहाँ पर जो लॉस होता है। तो दोस्तों यार इनका जो है सिस्टम होता है वो आपको बता देता हूँ कि जो Fake एप्लीकेशन होती है ना उनके अंदर क्या सिस्टम होता है कि उनको एक ग्राफ यहाँ पे जो है सिस्टम में चलता है कि 30% लोगों को विनिंग करवानी है, 70% लोगों को हमको जो है लॉस करवाना है। तो वो फ्रॉड से ग्राफ होते हैं। तो आज अपने जो यहाँ पे बातचीत करने वाले हैं binomo trading एप्लीकेशन के बारे में। तो जैसा कि गाइज आप जो इसका नाम भी यहाँ पे जो देख सकते हो, मैंने अपने स्मार्टफोन के अंदर जो binomo को अभी ओपन कर दिया है। गाइज सबसे पहले मैंने इसके अंदर जो अपना अकाउंट वगैरह क्रिएट कर दिया था और ऊपर जो आप देख सकते हो कि पैंसठ हज़ार रुपये यहाँ पे जो आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री के अंदर जो है ट्रेडिंग वगैरह करने के लिए एक डेमो अकाउंट में। तो गाइज यहाँ पे जो है कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आपका रियल अकाउंट हो चाहे आपका डेमो अकाउंट हो, जो ग्राफ है वो दोनों के अंदर सेम ही यहाँ पे चलता है। तो ऐसा आप लोग बिल्कुल भी मत सोचना कि अगर रियल जो यहाँ पे अकाउंट होता है तो उसके अंदर ग्राफ अलग होता है। तो आप यहाँ पे जो देख सकते हो ये जो रियल अकाउंट है इसमें भी ग्राफ जो है सेम ही यहाँ पे चल रहा है और यहाँ पे जो इसका जो डेमो अकाउंट है उसमें भी ग्राफ सेम ही चलता है। तो अपने इसके अंदर जो है यहाँ पे ये चीज़ नहीं देखने वाले हैं कि आप लोगों को इसके अंदर जो है कितने रुपये आप यहाँ से कमा सकते हो। हम जो इसके अंदर देखने वाले हैं कि ये एप्लीकेशन रियल है या फिर Fake है। तो सबसे पहले थोड़ी सी जानकारी अपने जो एप्लीकेशन के बारे में ले लेते हैं। जैसे कि मैंने एक दो ट्रेड इसके अंदर पहले भी जो करके देख लिया। तो अभी आपको जो है थ्री डॉट के ऊपर तीन चार चीज़ें यहाँ पे मिल जाती है। एक तो ट्रेड की, एक बैलेंस की, एक बोन्स की, एक स्पॉट की और एक सेटिंग की। दोस्तों यहाँ पे जो बोन्स वाला सिस्टम है ना, जैसे ही आप जो फर्स्ट टाइम इसके अंदर पैसों को ऐड करते हो तो आपको जो है बोन्स मिल जाता है। जो यहाँ पे बैलेंस है वो आप जो यहाँ पे देख सकते हो फिलहाल के लिए जीरो है। और यहाँ पे जो सेटिंग वाला सिस्टम है इसके अंदर आप कुछ चीज़ों को मैनेज कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे आप जो देख सकते हो सिर्फ और अप और डाउन यहाँ पे जो कर करके आप अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि अप डाउन ही होती है ज़्यादातर जो भी ट्रेडिंग एप्लीकेशन होती है उनके अंदर। तो यहाँ से आप जो अपना जो है सिस्टम भी इसके अंदर चेंज कर सकते हो कि आपको कौन सी करेंसी के अंदर पैसों को इन्वेस्टमेंट करना है, कितना रिटर्न आपको चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे जो ऊपर से इसे चेंज कर सकते हो। यानी कि आपको जो क्रिप्टो के अंदर करना है या फिर आप जो है यूएसडी you dollar वगैरह के अंदर अगर आप जो है यहाँ पे पैसे करना चाहते हो या फिर ट्रेड करना चाहते हो या फिर अदरवाइज काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं जिनके अंदर आप जो है ट्रेडिंग वगैरह कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे जो बिटकॉइन को एक बार जो ऐड कर लेता हूँ और इसका जो ग्राफ है ना वो काफ़ी सिंपल तरीके से यहाँ पे जो चल रहा है। तो गाइज आपको वीडियो के अंदर जो कंप्लीट जानकारी मिलेगी कि binomo एप्लीकेशन रियल है या फिर Fake है। तो गाइज जैसा कि आप जो यहाँ पे अभी देख सकते हो इसका जो ग्राफ है वो यहाँ पे जो अभी रन कर रहा है। तो अपने जो सबसे पहले यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो 350 रुपये है, इनके अंदर जो मैं यहाँ पे सात सौ रुपये को सिलेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि डेमो अकाउंट है, आपको रियल अकाउंट अभी इसके अंदर नहीं क्रिएट करना है, आपको पैसे ऐड नहीं करने हैं, सबसे पहले आपको देखना है। दोस्तों अगर मैं जो है सात सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करता हूँ तो मुझे रिटर्न जो है नौ सौ दस रुपये का इसके अंदर मिल जाएगा। ये तो होगी बिटकॉइन में। अगर आप जो यहाँ पे काफ़ी सारी और भी जैसे क्रिप्टो है, अगर मैं क्रिप्टो के अंदर जाता हूँ ना तो सात सौ रुपये के अंदर मुझे जो है बारह सौ इक्यासी रुपये की अर्निंग हो जाएगी। तो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे हिसाब से ये ग्राफ अभी जो ऊपर जाएगा तो मैं आपके ऊपर जो यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस सब लोगों को एक ही चीज़ की यहाँ पे समस्या आ रही है कि जैसे ही मैंने आपके ऊपर पैसे लगाए तो ग्राफ नीचे की तरफ जाने लग गया। अब यहाँ पे जो अगर अपने जो रियल अकाउंट को एक बार जो इसके अंदर सिलेक्ट करें ना तो भी आप जो देख सकते हो कि सेम ही सिस्टम होता है, क्योंकि काफ़ी सारी ऐसी एप्लीकेशनें होती है जिनके अंदर डेमो अकाउंट का अलग होता है और यहाँ पे जो ट्रेड अकाउंट होता है जो इनका या फिर ओरिजिनल अकाउंट होता है उसके अंदर अलग सिस्टम होता है। लेकिन जैसे ही आपने पैसे लगाए ग्राफ नीचे की तरफ जाने लग गया, यानी कि हमने ऊपर की तरफ पैसे लगाए तो ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है, और अगर मैं नीचे की तरफ यहाँ पे जो पैसे लगाता हूँ ना तो भी आप जो है देख सकते हो कि ग्राफ नीचे जा रहा था फिर ऊपर आ गया। तो अभी अपने जो दोनों के अंदर अपने को पता लग जाएगा कि अपने को अर्निंग होगी या फिर लॉस होगा। तो थोड़ा सा अपने को यहाँ पे जो वेट इसके अंदर करना पड़ेगा, उसके बाद में ही अपने को पता लगेगा। तो गाइस जैसे कि आप जो देख सकते हो कि यहाँ पे जो एक ट्रेडिंग है उसके अंदर तो हमें जो लॉस हो चुका है, अभी दूसरी वाली ट्रेडिंग है इसके अंदर भी पता लग जाएगा। तो गाइज ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि किसी भी सरकार का, किसी भी सरकार का नहीं बोल सकते, इंडिया के अंदर खास करके अभी तक जो है ट्रेडिंग की जो एप्लीकेशन थी ना, अब से पहले जब अपना बजट यहाँ पे पेश हुआ था उससे पहले ट्रेडिंग की जितनी भी एप्लीकेशन थी इनके ग्राफ के ऊपर सरकार का कोई भी नियंत्रण नहीं था। लेकिन अभी फरवरी के अंदर जैसे ही भारत सरकार ने बजट वगैरह पेश किया है ना, उसके बाद में इन सब चीज़ों को लिमिटेड यहाँ पे जो कर दिया गया है, क्योंकि इनके ऊपर जो गवर्नमेंट का भी नियंत्रण आना स्टार्ट हो चुका है। फिलहाल इनके ऊपर नियंत्रण नहीं है लेकिन आना स्टार्ट हो चुका है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भैया हमने जो पीछे से ग्राफ को चेक किया था ग्राफ ऊपर ही ऊपर की तरफ जा रहा था, तो अभी ग्राफ नीचे ही नीचे की तरफ जा रहा है। तो ऐसा ही सिस्टम होता है गाइज। ये लोग क्या करते हैं, इनकी एक कैलकुलेशन होती है, उसी हिसाब से ये लोग काम करते हैं। ये देख लेते हैं कि अभी जो है हाल ही की जो सेकंड है या जो मिनट है ना, इसके अंदर सौ बंदों ने इन्वेस्टमेंट किया है, उसमें से सत्तर बंदे ऐसे हैं जिन्होंने हाई लेवल के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया है, दो सौ दो सौ रुपये का मान लीजिए आप, उन्होंने अप के ऊपर कर दिया। और तीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने पचास पचास या सौ सौ रुपये का जो डाउन के ऊपर कर दिया। तो वो क्या करेंगे, डाउन वालों को यहाँ पे जो विनिंग करवा देते हैं, अप वालों को विनिंग नहीं होती। बाकी काफ़ी सारे जो इसके एक्सपर्ट है ना वो ये चीज़ भी बोलते हैं कि इस चीज़ के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक जो है ना इसको सीखना पड़ता है। तो गाइज ये चीज़ भी यहाँ पे बिल्कुल सही है। जैसे कि मैंने आप लोगों को एक्सपर्ट ऑप्शन के बारे में एक बार बताया था, तो वो भी एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा शानदार थी, उसका जो ग्राफ था वो बिल्कुल रियल था। binomo के अंदर दोस्तों यहाँ पे जो ग्राफ है ना वो भी रियल ही है, लेकिन कुछ करेंसीज के अंदर ये ग्राफ रियल है। ऐसा नहीं है कि जैसे यहाँ पे जो क्रिप्टो है तो क्रिप्टो के अंदर सब कुछ ओरिजिनल है, या फिर जो डॉलर वगैरह है इनके अंदर गाइस डॉलर वगैरह के अंदर ज़्यादातर ग्राफ जो है ना वो ओरिजिनल नहीं होते होगे। तो जहाँ तक दोस्तों मेरा मानना है, मैं इन चीज़ों के ऊपर कभी भी विश्वास नहीं करता, क्योंकि इनके जो ग्राफ हैं वो ओरिजिनल बिल्कुल भी नहीं होते हैं। तो आप लोग इनसे बच के रहिए। हो सकता है अगर आपको जो है ज़्यादा यहाँ पे जो पैसे इन्वेस्टमेंट करने हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो आप कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अपस्टॉक हो गया, एंजल वन हो गया, शेयर मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वो भी आप लोगों की ही रिस्क होती है, आप लोगों को वहाँ पे जो देखना पड़ेगा, पूरी रिसर्च आपको करनी पड़ेगी। ले देकर के बात एक ही है कि अगर आप जब binomo trading एप्लीकेशन के अंदर अपने पैसों को इन्वेस्टमेंट करते हो ना, तो सारी रिस्क आप लोगों की खुद की होती है, क्योंकि इनके जो ग्राफ है वो कभी भी ओरिजिनल नहीं होते। जैसे मैं यहाँ पे जो आपके ऊपर पैसा लगाता हूँ तो ये ग्राफ वापस नीचे चला जाता है। ये इसी चीज़ की पहचान होती है कि जैसे ही आपने पैसे लगाए ग्राफ नीचे गया, आपने ऊपर की तरफ लगाए ग्राफ नीचे की तरफ गया, आपने नीचे की तरफ लगाए ग्राफ ऊपर की तरफ गया। तो दोस्तों मेरी राय तो यही है कि आप लोग इनके अंदर जो है ज़्यादा बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट वगैरह मत करना। अगर आपको चाहिए तो आप जो थोड़ी बहुत यहाँ जो इन्वेस्टमेंट कर करके अपनी जो है यहाँ पे मन की अभड़ास निकाल सकते हो कि भैया ने हमें जो गलत बताया, तो आप जो उसको चेक कर सकते हो। लेकिन मेरी राय दोस्तों एक ही है, ज़्यादा पैसे बिल्कुल भी आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे जो लोग सोचते हैं ना कि हम 500 डॉलर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमें जब 1500 मिलेंगे, फिर हम 1500 में से 1000 इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इतने मिलेंगे इतने मिलेंगे, अरे कुछ भी नहीं मिलने वाला। आपके पास जो है ना उसको भी आप गंवा दोगे, ये डेफिनेटली पक्की बात है, उसको भी आप गंवा दो। और दोस्तों काफ़ी सारी रियल भी एप्लीकेशन होती है जिनके बारे में आपको बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जो जो नई नई एप्लीकेशन आती है ना उनके अंदर ज़्यादातर यहाँ पे जो फ्रॉड वाला ही सिस्टम होता है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो बताइए दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करना, दोस्तों चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों अभी भी जो है ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है, पैसे नीचे की तरफ लगा रखे।